ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 में दो चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, बहुत ही देखने लायक थी। उनमें से एक थी पाकिस्तान की खराब परफॉर्मेंस, दूसरे थे mickey arthur के बहाने। जिस हिसाब से mickey arthur Pakistan team को डिफेंड कर रहे थे, कभी किसी प्लेयर का नाम ले रहे थे कि इस प्लेयर की गलती है, कभी ये बोल देते थे कि दिल दिल पाकिस्तान नहीं बजा, और कभी पिचेस में गलतियां निकाल देते थे। और ऐसे में mickey arthur ने अब भी, जबकि mickey arthur PCB से रिजाइन ले चुके हैं, नहीं है pakistan cricket board का अब पार्ट, लेकिन फिर भी mickey arthur का एक बहुत बड़ा बयान आया है सामने।
बिल्कुल, मिकी मा-, अ, mickey arthur की बात करें तो वो pcb के डायरेक्टर थे, लेकिन उन्होंने रिजाइन दे दिया और उनके बाद मोहम्मद हफीज़ आए। लेकिन अभी भी भले ही pcb का पार्ट नहीं है, लेकिन फिर भी बयानबाजी कर रहे हैं। इंडिया इंग्लैंड का जो मुकाबला चल रहा है उनकी पिचेस पर, और दूसरी तरफ जो ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़ का मुकाबला चल रहा है उनकी पिचेस पर, उनकी टीम अच्छा प्रदर्शन एक तरफ नहीं दिखा रही है, वहाँ पर pcb के हालात खराब चल रहे हैं। लेकिन mickey arthur का ध्यान है हमारे इधर जो मुकाबले चल रहे हैं उनके ऊपर कि उधर की किस तरह की पिचेस होनी चाहिए, किस तरह सब कुछ मुकाबले खेलने चाहिए और उन सब के ऊपर।
बिल्कुल, ऑस्ट्रेलिया वेस्ट इंडीज की पिचेस पर वहां पे ध्यान गया mickey arthur का, इंडिया इंग्लैंड की पिचेस पर ध्यान गया mickey arthur का, लेकिन पाकिस्तान न्यूजीलैंड जहां पे पाकिस्तान 4-1 से हार कर आई, वहां पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं गया mickey arthur का, क्योंकि वहां पे पाकिस्तान की बॉलिंग, जिसे वो one of the best bowling बताते थे, अपनी स्ट्रेंथ बताते थे अपने कप्तान को जो कि शाहीन शाह अफरीदी है फिलहाल, उनको one of the best bowler बताते थे।
हम्म, hmm, हम्म,
उनकी मीडिया कहती थी कि शाहीन शाह अफरीदी को आदत है पहले ओवर में विकेट लेने की, लेकिन ऐसे पे mickey arthur का उन चीजों पर बया-, उन चीजों पर ध्यान नहीं गया, उन चीजों पर कोई बयान नहीं दिया, क्योंकि वहां पे पाकिस्तान की बॉलिंग अच्छी पिच पर भी एक्सपोज हो गई।
हम्म।
ऐसे में नजरें डालते हैं mickey arthur के इस बयान पर।
टेस्ट cricket तब देखना बहुत रोमांचक हो जाता है जब आपके पास सपाट बेजान पिचों के बजाय थोड़ी सी गेंदबाजों के लिए अनुकूल पिचें हो। यहाँ पे अगर बात करें तो mickey arthur ने ये एक्स पे ट्वीट करते हुए ये बयान दिया है और यहाँ पे जो है साथ में कहा है कि उन्होंने जो ये बयान दिया है ये इंडिया और इंग्लैंड का जो मुकाबला चल रहा है टेस्ट का उसके लिए और ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़ का जो टेस्ट का मुकाबला चल रहा है उसके लिए ये बयान दिया है कि वहाँ की जो हमें पिचें देखने को मिल रही है, दोनों ही मुकाबलों में देखने को मिला है कि जो भी बल्लेबाजी टीम करने आती है वहाँ पे जो 400 से ऊपर आराम से स्कोर पहुंच जाता है, गेंदबाजों को उस अकॉर्डिंगली मदद नहीं मिल रही है, तो उसको लेकर उन्होंने ये बयान दिया है यहाँ पे। लेकिन इनका ये जो बयान है इस समय सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। सारे फैंस अपने अपने जो है पे प्रतिक्रिया दे रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं और साथ में बोल रहे हैं कि जो mickey arthur ने भले ही ये बयान दिया है इंडिया इंग्लैंड के मुकाबले के लिए और ऑस्ट्रेलिया वेस्ट इंडीज़ के लिए, लेकिन ये उनका इनडायरेक्ट डिग था pcb के ऊपर कि वहाँ पाकिस्तान की पिचेस किस तरह की होती है, वहाँ पे इस तरह की पिचेस होनी चाहिए, उनका इनडायरेक्ट ये बयान था उनके ऊपर।
बिल्कुल, और यहाँ पे mickey arthur ने न्यूजीलैंड पाकिस्तान के ऊपर बिल्कुल भी बात नहीं करी, क्योंकि वहां पे पाकिस्तान की बॉलिंग एक्सपोज हुई थी।
हम्म,
ऑस्ट्रेलिया वेस्ट इंडीज की सीरीज बहुत कमाल की रही, वहां पे हेजलवुड की डोमिनेशन देखने को देखने को मिली, साथ ही साथ वेस्ट इंडीज के बॉलर्स की डोमिनेशन देखने को मिली, फाइवर भी लिए वहां पे उनके एक खिलाड़ी ने, और साथ ही साथ इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का जो मुकाबला चल रहा है यहाँ पे भी बॉलर्स डोमिनेटिंग पिच है, जहाँ पे स्पिन को मदद है, अश्विन कमाल दिखा रहे हैं, अक्षर पटेल कमाल की परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, और इनफैक्ट सेकंड इनिंग्स में तो जो रूट ने भी 4 विकेट ली थी, कमाल की वहां पे बॉलिंग करी जो रूट ने।
बिल्कुल, एग्जैक्टली,
तो ओवरऑल ऐसी पिचेस में एक बात उनकी बिल्कुल सही है कि टेस्ट मैच में मजा बहुत आता है जब बॉलर्स डोमिनेटिंग पिच हो और वहां पे टीम अच्छी बैटिंग करके दिखाए। लेकिन ऐसे में कहीं ना कहीं एक इनडायरेक्ट डिग उन्होंने pcb को करा, साथ ही साथ एक बहाना, एक इनडायरेक्ट डिग उन्होंने वर्ल्ड कप को भी करा, क्योंकि वहां पे भी पाकिस्तान की टीम कंप्लेंट कर रही थी कि इनकी पिचेस ऐसी है, इनकी पिचेस वैसी है।
हम्म। हम्म।
शाहीन शाह अफरीदी जो कि one of the best bowler है उनके, और अभी फिलहाल देखा जाए तो बेस्ट ही है, लेकिन बेस्ट परफॉर्मेंस बिल्कुल भी नहीं आ रहा है शाहीन शाह अफरीदी का। उन्होंने भी तब वहां पे बयान दिया था कि भारत की पिचेस थोड़ी स्लो है, ऐसा कुछ उनका बयान था। तो ऐसे में mickey arthur का ये बयान कहीं ना कहीं टेस्ट cricket को लेकर देखे, अगर टेस्ट cricket के बारे में देखा जाए तो बहुत सही कहा है, क्योंकि बॉलर्स डोमिनेटिंग जब पिच होती है तो बहुत मजा आता है।
हम्म।
लेकिन mickey arthur का ये बयान कहीं ना कहीं pakistan team के अगर हित में देखे तो कहीं ना कहीं बहुत घटिया बयान दिया mickey arthur ने।
हम्म। बिल्कुल, यहाँ पे जो है काफ़ी घटिया बयान उन्होंने उसके लिए दिया है। यहाँ पे इनडायरेक्ट डिग वहाँ पे दिए, क्योंकि अगर देखा जाए तो वहाँ पे Pakistan की भी जो पिचेस होती है सारी फ्लैट पिचेस आपकी होती है, इतना मदद वहाँ पे जो है देखने को नहीं मिलता है। वहाँ पे भी अगर देखा जाए तो जब आखिरी ऑस्ट्रेलिया ने जब टूर किया था वहाँ पे Pakistan का, तब वहाँ पे भी जो मुकाबले हुए थे टेस्ट के, उधर भी यही हुआ था कि आपके 400 आराम से ऊपर जो है वो पहुँच रहे थे, दोनों टीमें बड़े आराम से 300-400 रन बना रही थी, बॉलर्स ने डोमिनेट नहीं कर पा रही थी। और कहीं ना कहीं उन्होंने यहाँ पे वही चीज़ यहाँ पे बात करी है कि वहाँ पे पिचेस इस तरह की होनी चाहिए जब बैट्समैन तो रन बनाते ही है, लेकिन जब उनके अगेंस्ट बॉलर्स डोमिनेंट प्रदर्शन दिखाते हैं, एक्चुअल एक बैट और बॉल का वो जो देखने को मिलती है वहाँ पे राइवलरी उनके बीच में, वो ज़्यादा एक्साइटिंग होता है और उसी को लेकर यहाँ पे mickey arthur ने अपना बयान दिया है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये था mickey arthur का बयान। बाकी Pakistan और ऑस्ट्रेलिया की जो टेस्ट सीरीज हुई थी वहां पे भी पिचेस कुछ ऐसी थी, लेकिन वहां पे Pakistan ने ऐसी परफॉर्मेंस दिखाई थी कि शाहीन शाह अफरीदी पे सवाल खड़े हो गए थे कि क्या आपकी पेस स्लो हो गई है, उन्हीं का, उन्हीं की मीडिया का ये सवाल था। बाकी mickey arthur का ये था बयान। आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए toofan sports। Like share subscribe toofan sports।